हमाने आना इसकी को एकस्पाइरेट नियुक थी तो उसमें थी क्या बात है जो लात आसमाजी ले, साथ समुंदर पी ले, चल साथ सुरों में करते ये एलान हिम्मत है तो रोको, जुरत है तो मानो, आज हतेली पे रख दी है जान कुण में तेरे मिटी, मिटी में तेरा खून, ऊपर अल्ला नीचे धरती बीच में तेरा जुनून, रह सुल्तान क्या मूवी थी या, सुपर अमेजिंग, कई बार मैंने देखी है, दिल अभी तक नहीं बरा, सल्मान भाई ने क्या परफॉर्पॉर्मेंस की थी बार बार देखो, मज़ा आती है, डायलोग जो थी ना, मन ने पहलवानी जरूर शोड़िया, लाड़ना नहीं भूला, क्या हर्याणी भोली यह भाई ने, मज़ा आ गई थी फिल्म देख कर या, दोस्तों आज हम बात क्या रहेंगे, सुल्तान मोवी कर, जिसको साथ साथ क सल्मान खान के अपोजिट पहली बार नजर आया थी, अनुशका शर्मा, वो भी एक पहलवानी करेक्टर निभा रही थी, वो भी जब्वरदस आर्फा का करेक्टर जो निभाया, कमाल का निभाया है, अली अबास जफर की यह फिल्म आप शुरू से लेकर एंट तक देखो कमाल का रोल किया था सल्तान का, यह फिल्म शुरू से लेकर एंड तक आपको होल्ड किये रहती है, बांदे रहती है, आप एक के बाद एक स्जीन दिखो गए ना तो मज़ा आएगी, आप इसको एक बार ठीटर में नहीं, पांच बार शे बार देखो तो भी मज़ा आती है इतनी जबरदस फिल्म बनाया थी सल्तान, जैसा कि अब उपता इस फिल्म को प्रूडूस जो किया था, आदित चोपडा नहीं किया था, और आदित चोपडा ने इसके बाद अली अबाद जफ़र को एक जबरदस फिल्म अपनी दी ती जिसका नाम था टाइगर जिंदा है जिस तीनों लोग, आदित चोपडा, सल्मान खान, अली अबाद जफ़र की तिगड़ी फिर से दिखाए थी उस फिल्म में, और टाइगर जिंदा भी एक कमाल के फिल्म थी वो तो आपको पता ही होगा, बहरा, सुल्तान में सल्मान खान के लिए बहुत टप फिल्म थी, क् कई बार मुझे ऐसा लगा कि इस फिल्म साइन करते हैं कि मैंने गल्ती करती है क्योंकि इसमें बहुत मेहनत है, और कई बार उनको लगा थे फिल्म को छोड़ देना चाहिए, और उन्होंने इसके लिए पंचान में किलो अपना वेट तक बढ़ाया था, कई बार उनको विडियों में देखा कि सल्मान खान शारूओ खाना चैय। पने की इतन चाहिण जायो है, और इसमें इस फिल्म के लिए घालॉग भी बोलते हैं सबसे नमबर वन गाना ले लो जो इसका लप 누가 इसा बेबी को फिस पंच चबब नाचे मुझको उसका पसंद है पेबी को पेसपसंद है ये गाना भॉजबर्दस हुआ था ता मिका ड अभास कंहिंट के फार्षे जो गाना होता न होटा न भूल न अभाट कई ये infection कि हो घूर पर इस लिए इसका ये सॉंग ये भी था लगे didnY 440 V छूणे से तेरे, छूणे से तेरे, छूणे से तेरे, लगे 440 V छूणे से तेरे, ये भी Mika Singh क्या आवाज था, ये भी गाना बहुत ही कमाल का था, और एक गाना इसका था, जो मेरे बहुत करी था, वो था, तू याद करे या ना मुझे को, चाहे आखों का पेघाम न ले, पर ये मत कहना, अरे ओ पगले, मुझे देख तो ना मेरे नाम न ले, तुझसे मेरे दीन धरम है, तुझसे तेरी खुदाई, तू बोले तो बन जाओं मैं बुले सा शोदाई, मैं भी नाचू, मैं भी वियार को चलू मैं तेरी रा बूल लेया यह सांग बहुत वीटिफूल था इसको फिल्म आया बहुत जबरदस तरिके के था भाँत जबरदस तरिके के इसको फिल्म आया गया था देख के मज़ा आती यह जो दोनों की इंडरस्टेंडिंग दिखाए गए थी गजब की दिखाई थी आपने सॉंग देखा है आप मुझे पता ना आप वह सॉंग ऐसा लगा मुलब इस फिल्म के जितने डायलॉग थे वह एक सब़रदस्ट डायलॉग थे तब तक कोई हरा नहीं सकता जब तक तक तुम खुद से नहीं हार जाते मैंने क्या हुआ है मैंने तो एक लड़की से प्यार हुआ था मुलब सलमान खान के जो बोलने के स्टाइलिस फिल्म के अंदर है जबरदस था और इनके कोज का करेक्टर नहीं भाया था कमाल की थी यह जब पता है फिल्म के स्टाइट होती कि सलमान खान एक डिश्ट टीवी लगाते रहते हैं फिर उसको बाद वहां से उनका बिजनिस चलता है फिर लेकिन वह मस्ती करते हैं लेकिन रिवारी में अगर कोई भी पतंग कड़ जाती है तो सलमान खान किस वाद कोई मैं भी पहलवान बनुगा तो सलमान खान उस दिन से ठान लेते हैं कि मैं पहलवान बनुगा तो सलमान खान सीखने के लिए इनके फादर यानि कुमुद मिश्रा का भी एक जबवर्दस रोल हो उनके यहां आते हैं जो अनुश्वा शर्मा के फादर का रोल रदा करते हैं को किया आया था माठी कीमत जाने के लिए भी रखते है फिर बहुत मेहनत करते हैं इंड़े की तरफ से खेलने जाते है थे उनका बहुत नाम होता दोण करता है कि उनका शर्मा मु strainsवा उनका उनका पर्पोस करती है और स्लमा खान की शादी हो जाती है शादू होने की शाथ्य होनेक लिए गरूर हो जाता है, कि सल्तान को सिर् expenditure एक हरा सके। वो खुछ सल्तामाला उल्य होता है। और इतना जुनितम की शादी हो जाता है कि उनका बेटा पड़ा होता है, उनके पर पास टाइम 腹ी हो thay वह Anda जब तक पहुचते हैं तो उसकी केत हो जाती है क्योंकि सलमा खान एक बात डालो बोलते हैं जाते हैं मेरा खुन बहुत रेर के वह जल्दी मिलता नहीं है तो यही बात अनुश्रा शर्मों को बुरी लगती है अगर काश तुम यहां मवजूद होते हैं तो शायद हमारा करेंगे दो दूबार जाते हैं वहां कम होती है आदनी किसी भी तरीकर से मार सकता है वहां पर कोच बने होते हैं कि दो कुछ करते हैं उनकों सब कुछ कुछ बताते हैं विपर सलमान खान फिर फॉत चिए लगातार था सprofits जितते चला रहा लाद फाइट में एक चीज़ यह है कि जिस तरीके से फाइट आती है एकसैटमेंट हाई लेबल पहुंच आता है और देखने में बहुत मजाती है हर एक फाइट जबरदस होती है और सलमां खान की परफॉमेंस इसमें जबरदस ती इसमें 2-3 जहाँ एवार्ड भी बेस टेकर को मिला नुश्वा शर्मा को मिला पेस फिल्म के लिए सुल्तान को एवार्ड मिल चुका है अब इस फिल्म को देखने के पर सलमान खाशन के फैंस तो यह ही कहते हैं कि भाई, जल दिस जल्द सुल्तान 2 भी आनी चाहिए. जाए यह यह बहुत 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 भी बहूत बहुत बहुत का नहीं को सकते हैं." हां ठीक ठाक है या सलमान खांन के स्टारडम पर चल गें नहीं सलमान के स्टारडaM में लिए साथ इस फिल्म के कहानी बहुत ही जबर्दस माइंट गुरूइंग थी और इसको लोग डीमांड है कि सलमान खान फ्यर सर सुल्तान 2 के स्टान फ्यर्स काम करें परहल आप वो क्या लगता है सुल्तान टूफिर्ट से बननी चाहिए कि ने बननी चाहिए और सुल्तान फिल आपने देखी आप कैसी लगी आप सीन कौन सी सीन सबसे बेस्क लगी है और भाई कि वीडियो इच्छे लिए लिए को लाइक कर देगा चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो